सो, दोस्तों अगर आपने covid 19 की वैक्सीनेशन ले ली है चाहे आपने फ़र्स्ट डोज ली है या फिर सेकंड डोज भी ले ली है तो किस तरीके से जो है आपको सर्टिफिकेशन covid 19 का जो सर्टिफिकेट है वो किस तरीके से आपको download कर लेना है अपने मोबाइल में? क्योंकि अगर यहाँ पे अगर आप साइबर कैफ़े में जाएँगे तो वहाँ पे आपसे फिफ्टी या फिर हंड्रेड रुपीज़ ले लिए जाते हैं। तो ऐसे में अगर आप अपने मोबाइल में ही उसे download कर लेते हैं तो आप जो है सिंपल उसकी फ़ोटोकॉपी निकलवा के जो कि दो पाँच रुपये की आप निकलवा के उसे अपने पास रख सकते हैं। covid 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप कहीं पे भी ट्रैवल करते हैं तो आपसे कोई सर्टिफिकेट माँगता है तो आप जो है दिखा सकते हैं कि आपने जो है covid 19 वैक्सीनेशन की डोज ली हुई है। Then उसी के साथ अगर आप कहीं पे काम करते हैं, वहाँ पे आपसे जो है आपका vaccination certificate मांगा जाता है तो वहाँ पे भी आप दिखा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि किस तरीके से जो है आप उसे download कर सकते हैं। अगर आप अपने मोबाइल में भी download करके रखते हैं और यहाँ पे किसी को भी दिखा देते हैं, जो भी आपसे पूछता है कि आपने डोज ली है या फिर नहीं तो ऐसे में जो है अगर आप दिखा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि आपने जो है यहाँ पे covid 19 वैक्सीनेशन ली हुई है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से आपको जो है covid 19 वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट download करना है। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। Then उसके बाद जो है आपको गूगल में टाइप करना है कोविन एप्लीकेशन। सिंपल हम यहाँ पे कोविन एप्लीकेशन टाइप करेंगे तो हमारे सामने जो है यहाँ पे फर्स्ट लिंक आ जाएगा कोविन का तो आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। सो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा download certificate का। सो आपको यहाँ पे download certificate के ऑप्शन पे ही क्लिक करना है। Then उसके बाद जो है आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और आपको जो है यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और आपको मोबाइल नंबर वही एंटर करना है जब आपने वैक्सीनेशन ली होगी और आपने जो अपना मोबाइल नंबर वहाँ पे रजिस्टर करवाया होगा तो वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। चलिए हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। Then उसके बाद आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो सिंपल जो है आपको यहाँ पे वो ओटीपी एंटर कर देना है। तो हमें यहाँ पे ओटीपी आ चुका है जो कि है three eight nine six two one. तो हम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपकी अकाउंट डिटेल्स आ जाएंगी, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा आपको उसके लास्ट वाले फोर डिजिट दिखा दिए जाएंगे। Then उसी के साथ आपको यहाँ पे आपका नेम, आपका जो रेफरेंस आईडी होगी, then उसी के साथ आपका जो आधार कार्ड है उसके लास्ट नंबर जो है आपको फोर देखने को मिल जाएंगे। तो आपने यहाँ पे कितनी डोज ली है उस हिसाब से भी यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। यहाँ पे आपने अगर डोज वन ली है तो कोविशील्ड का जो सर्टिफिकेट है वो आप यहाँ से download कर सकते हैं और जब आप यहाँ पे सेकेंड डोज ले लेंगे तो वो भी आपको यहाँ पे download करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सो अभी जो है हमने यहाँ पे फर्स्ट डोज ही ली है तो उसका सर्टिफिकेट download करने के लिए सिंपल हम यहाँ पे सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
तो हमारा सर्टिफिकेट download हो जाएगा। देन उसके बाद हमें यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे डाउनलोड्स में आना है। डाउनलोड्स में आने के बाद हमें यहाँ पे हमारा सर्टिफिकेट देखने को मिल जाएगा। सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ पे इसे गूगल ड्राइव में या फिर इसे वन ड्राइव में आप जो है पीडीएफ को सिंपल ओपन कर सकते हैं। आपको सिंपल यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपका सर्टिफिकेट आपके सामने आ जाएगा। तो अब यहाँ पे अगर आपसे कोई भी पूछता है कि आपने जो है डोज ली है या फिर नहीं ली है, वैक्सीनेशन ली है, तो आप जो है ये सर्टिफिकेट दिखा सकते हैं। सिंपल जो है आप इसे यहाँ पे प्रिंट आउट भी करवा सकते हैं या फिर अपने मोबाइल में इसे सेव करके रख सकते हैं। सो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे covid 19 वैक्सीनेशन का प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो है वो download कर सकते हैं। आई होप कि इस वीडियो में आपको पूरा समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.